Gayghat के शेल्टर होम में लड़कियों को नशीली दवाइयां दी जाती हैं और सेक्स करने के लिए मजबूर किया जाता है। ये आरोप एक उन्नीस वर्षीय लड़की ने लगाया था। उसके बाद बेशर्म नेता और अधिकारी उसके चरित्र पर सवाल उठा रहे हैं और बता रहे हैं खुद एसपी मानवजीत सिंह ढिल्लो कि लड़की ने जो आरोप लगाया है वो बिल्कुल बेबुनियाद है। लेकिन अब एक ऑडियो वायरल हुआ है और ये ऑडियो उस लड़की का है जो यहां पर पांच साल रह चुकी है और डेढ़ साल पहले निकली, जो इस पूरे मसले को जो हाई कोर्ट की महिला वकील देख रही है बाकायदा फोन पे उस लड़की से बात की थी जो यहां से डेढ़ साल पहले निकली, और उन्होंने उस लड़की ने यह कहा कि जो भी आरोप लगाए गए हैं वो एक एक सच बात है, क्योंकि जब भी मैं वहां थी तो वहां पे लड़कियों को नशीली दवाइयां दी जाती थी और सेक्स करने के लिए मजबूर किया जाता था, और उस वक्त भी हम कुछ लड़कियों ने इसका विरोध किया था और वहां हंगामा किया था, तोड़फोड़ किया था। उसके बाद ये मामला कहीं ना कहीं दबा दिया गया। तो अब एक तरफ उन्नीस वर्षीय लड़की आरोप लगा रही है कि उसे मजबूर किया जाता है और उसने कहा कि वहां कई लड़कियां ऐसी हैं लेकिन कोई भी हिम्मत नहीं जुटा पाता है क्योंकि हर किसी को अपनी जान का डर है, लेकिन अब मुझे अपनी जान का डर नहीं है। उसने साफ तौर पे कहा कि मैं सुसाइड करने जा रही थी, लेकिन फिर हिम्मत करके अब जो है हम इस मसले को उठा रहे हैं और हम चाहते हैं कि VandanaGupta को कड़ी से कड़ी सजा मिले। उस लड़-, वो लड़की साफ तौर पे कह रही है कि इस बात की जांच की जाए, अगर मैं गलत रहूं तो मुझ पर कार्रवाई की जाए। तो सवाल ये उठ रहा है कि सरकार जो है वो जांच करवाने से क्यों बच रही है। सवाल ये उठ रहा है कि जब वो लड़की थाने गई थी तब एफआईआर दर्ज क्यों नहीं किया गया। यहाँ एक एक छोटे मसले पर एफआईआर होती है। अगर कोई शराब का एक बूंद भी पिया रहता है तो उसे महीनों जेल में रखा जाता है, फांसी की सजा दी जाती है। लेकिन जब एक लड़की ये आरोप लगा रही है, एक संगीन आरोप लगा रही है, बता रही है कि वहां दो सौ लड़कियां रहती हैं और हर किसी के साथ ये होता है। उसने एक संगीन आरोप लगाया और ये कहा कि दिन में वहां कोई एंट्री नहीं कर सकता है, लेकिन शाम होते ही वहां बड़े-बड़े घर के लोग आते हैं और फिर लड़कियों को वहां सेक्स करने के लिए मजबूर किया जाता है। और उस लड़की ने साफ तौर पे कहा था कि हम वहां से अगर छूटे हैं तो हमें चार हजार रुपया देना पड़ा। तब एक पत्रकार उनसे सवाल पूछता है कि आपके पास पैसा आया कहां से, तब उसने साफ तौर पे कहा कि सेक्स करने के बदले हमें कुछ पैसे मिलते थे और वही पैसा हमने बाकायदा दिया था। उसने साफ तौर पे कहा है कि वहां पर जो है ये खेल चल रहा है, कई लड़कियां हैं जो इसका विरोध करना चाहती हैं लेकिन नहीं कर पाती हैं क्योंकि उन्हें अपनी जान का डर होता है। और VandanaGupta की पहुंच बहुत ऊपर तक है। वो साफ तौर पे कहती है कि लड़कियां यहां आई हैं पुलिस की मर्जी से, लेकिन जाएगी VandanaGupta की मर्जी से। तो अब लगातार सवाल उठ रहा है, पहले उस लड़की का वीडियो वायरल होना जहां वो इस साफ तौर पे कह रही है कि इस बात की जांच की जाए, अगर हम गलत रहे तो हमें सजा दी जाए, लेकिन वहां पर यह खेल हो रहा है। और वहां पर यह बताया कि दो सौ लड़कियां तो ठीक हैं, इसके अलावा जो कुछ लड़कियां हैं वो कोई पागल है, कोई गूंगी है, आप समझिए उसके साथ क्या होता होगा, लेकिन अब हमें अपनी जान का डर नहीं है। उसने ये डर भी जताया कि उसकी हत्या भी हो सकती है, लेकिन वो सिर्फ अपने अपने लिए लड़ाई नहीं लड़ रही है, बल्कि उन तमाम 200 लड़कियों की लड़ाई लड़ रही है जहां की लड़कियों के साथ इज्जत का खिलवाड़ हो रहा है। उसने साफ तौर पे यह भी कहा था कि सरकार बेटी पढ़ाओ और बेटी बचाओ की बात करती है, लेकिन मैं कहती हूं कि आप बेटी पढ़ाइए मत, लेकिन पहले बेटी बचा लीजिए। और साफ तौर पर नीतीश कुमार पर निशाना साधते हुए कहा कि जो नीतीश कुमार महिलाओं के बारे में इतना बात करते हैं, वो इस तरह के संगीन मामले होने के बाद भी इसकी जांच क्यों नहीं करवा रहे हैं। हालांकि सरकार की तरफ से कहा गया है कि प्रधान सचिव के स्तर पर इसकी जांच करवाई जाएगी, लेकिन जांच के नाम पर क्या होगा ये आप समझ लीजिए, क्योंकि खुद एसपी साहब ये कह रहे हैं कि आरोप बिल्कुल निराधार है, जबकि वहां पर सीसीटीवी फुटेज है और लगातार वो लड़की ये सब कह रही है कि अगर हम दोषी हो तो हम पर कार्रवाई हो, फिर भी इस पर कार्रवाई नहीं हो रही है, जो साफ तौर पर बता रहा है कि बिहार में महिलाओं की क्या स्थिति है। लगातार सोशल मीडिया पर खास करके जितना डिजिटल चैनल्स हैं इस मसले को प्रमुखता से उठा रहे हैं, लेकिन फिर भी सरकार की नींद नहीं जाग रही। आपको याद होगा मुजफ्फरपुर में जो बालिका गृह में कांड हुआ था, वहां पर ब्रजेश सिंह का नाम आया था, जो सीएम नीतीश से काफी करीबी थे। वहां पर भी बाकायदा एफआईआर दर्ज नहीं हुआ था और जब एफआईआर हुआ था तब ब्रजेश सिंह का उस केस में नाम तक नहीं था, लेकिन जब Tata institute of social science ने बाकायदा आकर रिपोर्ट जारी की थी, उसके बाद ब्रजेश सिंह की गिरफ्तारी हुई। इसमें वहां की जो मंत्री हैं, समाज कल्याण मंत्री मंजू वर्मा, उनका नाम सामने आया था। खबर ये आई थी कि उनके पति भी उस शेल्टर होम में गए थे। हालांकि बाद में उनके पति ने, मंत्री के पति ने यह कहा था कि वो एक बार जरूर गए थे, लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ काम नहीं किया था, ऐसा कुछ कांड नहीं किया था। और आपको याद होगा कि ब्रजेश सिंह सहित कई लोगों को आजीवन कारावास की सजा मिली है। तो साफ तौर पर यह उठ रहा है कि सरकार तो ये कह रही है कि प्रधान सचिव के स्तर पर जांच करवाई जाएगी, लेकिन सवाल ये उठता है कि इसकी निष्पक्ष जांच क्यों नहीं होनी चाहिए। जब एक लड़की ये संगीन आरोप लगा रही है तो फिर इसकी जांच जो है वो किसी स्वतंत्र एजेंसी के जरिए क्यों नहीं होनी चाहिए, फिर हाई कोर्ट के जो रिटायर्ड जज होते हैं, जो निष्पक्ष लोग हैं, उनकी आ, उनकी एक समिति बनाकर ये जांच क्यों ना करवाई जाए। तो कहीं ना कहीं ये साफ है कि सरकार उन तमाम गुनहगारों को बचाना चाह रही है। ये भी पता चलना चाहिए कि उस शेल्टर होम में कौन कौन से बड़े रसूख वाले लोग जाते थे, जहां लड़कियों को नशीली दवाइयां दी जाती थी और मजबूरन सेक्स करने के लिए मजबूर किया जाता था। और खासकर ये जानने वाली बात होगी, VandanaGupta जो उस जेल की अधीक्षक हैं, उनकी हिम्मत की राज क्या है। वो कहती हैं कि लड़कियां यहाँ आती पुलिस की मर्जी से हैं, लेकिन जाएगी हमारी मर्जी से। तो अब देखने वाली बात होगी, ये मामला बढ़ रहा है, लेकिन सरकार इसे दबाने में पूरी कोशिश कर रही है। तो अब देखने वाली बात होगी इसको लेकर क्या कुछ अपडेट आता है। हमारी नजरें जो हैं इन तमाम घटनाक्रम पर, खासकर इस खबर पर बनी रहेगी। इसको लेकर जैसे ही कुछ अपडेट आएगा तो हम उससे आपको इतलाह करेंगे। आप देखते रहे जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।